हेलो स्टूडर्स है कि अजीट्स में मीरर फॉर्मूला पर जो क्वेश्टन बेस्ट है नियुम्रिकल्स आज उसी में से एक क्वेश्टन को मैंने चुना है उसे आप देखें ये क्वेश्टन ये कहता है कि एक रियर व्यू मीरर है साइड मीरर भहिकल में ड्रैवर के पगल में लगा रहता है जिससे कि वो पीछे के ट्रैफिक को वो आस्वनी से देख सकता है तो यह इस प्रकार है कि एक rear view mirror है जिसका कि radius of curvature 3 meter है एक object 5 meter दूर है तो यह जो object है इसका image कहां बनेगा इसका nature क्या होगा और इसका size क्या होगा यह question है सबसे पहले बात तो यह है कि यह rear view mirror में हम लोग convex mirror इस्तुमल करते हैं तो यह rear view mirror है यह convex mirror होगा पहले इसके diagram में देखें तब numerical हम लोग शॉल्ट करेंगा यहां से इतरे हम लोग parallel ले ले लेते हैं क्योंकि फोकस होकर जाता हो नजर आएगा जाता नहीं है इसको हम लोग produce कर लेते हैं पीछे के तरफ तो यह इसका reflectivity हो गया दूसरा यहां से यहां से dotted line दे लेंगे और इसको C से मिला देते हैं तो यहां जहां पर यह intersect किया यहीं इसका image होगा तो यह हमारा distance भी हो गया यह U हो गया और यह F हो गया इतना सा हम लोग इसको F बूल सकते हैं हो कर लें यह है कि देखने से पता चल रहा है कि image diminished है छोटा है और चुकि यह mirror के opposite में पड़ा है mirror आपका इधर है यह इधर बना है इरेक्ट है तो यह virtual भी होगा यह है question अब इसके solution को देखे रीडियस ऑफ कर भीचर दिया हुआ है रीडियस ऑफ कर भीचर इसको थी मीटर therefore focal length f is equal to r by 2 is equal to 3 by 2 meter यह convex mirror है light के direction में हम इसका यह distance ना पर है इसलिए यह positive होगा therefore यह quality हम लोग ले लिए object distance यह 5 meter दिया हुआ है light के light का direction इस तरफ है लेकिन distance हम लोग इस तरफ मेजर कर रहे हैं यहां से यहां पर यह पूल है इसका तो यह light के opposite direction में मेजर कर रहे है इसलिए यू minus होगा तो हम लोग लिख लेते हैं यू is equal to minus 5 meter अब हमको निकलना है भी भी is equal to what यह होगे उसका position उसके बाद उसका size size और फिर उसका nature nature of the human यह तीन बाते हमको इसमें find करना है अब आप दिन है by mirror formula by mirror formula 1 by f is equal to 1 by v plus 1 by u therefore 1 by v is equal to 1 by f minus 1 by u इससे हम लोग 1 by v निकाल ले है that implies 1 by v is equal to 1 by f f is equal to 3 by 2 3 by 2 2 उपर चला जाएगा तो 3 by 2 और यह minus 1 by u u is equal to minus 5 यह minus 5 हो जाएगा इसको solve कर लेते हैं 2 by 3 plus 1 by 5 is equal to lcm 15 3 by 5 5 to 10 plus 5 3 3 में तो 13 by 15 यह हमारा निकल गया 1 by 3 तो V is equal to plus 15 by 13 15 by 30 को point में कर्वाट कर लेते हैं 15 by 30 1 2 0.1 705 1.15 is equal to plus 1.15 1.15 टो ऊसका लोकिशन क्या हुआ इमेज का लोगिशन इमेज विभाट इमेज बेंड विभाट इमेज बेंड वी इमेज विफार्म at a distance of at a distance of 1.15 meter इसका नतलर है कि यह जो इमेज बना है यह भी यह हमारा 1.15 है तिक अब हमको यह भी भाइज हो गया अब हमको यह भी भाइज हो गया तो हम दो जमते हैं सिंस M is equal to minus V by U, magnification is equal to minus V by U sin के साथ तो हम दो इसको निखेंगे, minus V, V is equal to 1 point यह हमारा जही निकला है 1.15, 1.15 by U, U minus 5, minus 5, minus 5, minus minus plus कर दिये is equal to 5 plus में 0.23 यह हमारा magnification अब यहां पर यह दिखिए कि magnification 0.23 एक से छोटा है सिंस, magnification is equal to plus 0.23 विखिए less than 1 यह एक से छोटा है इसलिए image diminished होगा देरफोर, image will be diminished इमेज छोटा होगा हम लोग डाइग्राम रेटीज को देख चुके उसके बाद size देकार लिए nature, nature क्या होगा? यह plus sign क्या बतला रहा है? यह positive sign बतलाता है इमेज इरेक्ट होगा, positive sign, source, the image is, is erect और जब यह इरेक्ट होगा तो यह virtual होगा जो कि magnification plus में निकला है इसलिए यह इरेक्ट होगा और भर्जवल होगा यह question इरेक्ट फॉर्मूला पर paste इस पर कही question साथ दे रहते हैं आप इसको बनाएं और मैं और भी कही question इस पर revise कराऊंगा ठीक है? आज इतना सही जाही है आब होगां कैम अर ट films निकला है कर जो कराऊंगा थटी